ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हल्द्वानी पहुँचे केंद्रीय रक्षा और पर्यटन राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तराखंड के दौरे से विकास की नई उम्मीद जगी है। मीडिया के साथ बातचीत में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने केदारनाथ और बद्रीनाथ में नए विकास कार्यों की आधारशिला रखी है। इससे प्रदेश में धार्मिक पर्यटन की नई संभावनाएँ बढ़ी हैं। उन्होंने कहा कि रोपवे बनने से केदारनाथ की यात्रा सभी लोगों के लिए आसान हो जाएगी।
उत्तराखंड में आपने देखा केदारनाथ की त्रासदी के बाद आपने किस तरह से वहाँ पर संवारा उसको, जिन्होंने पहले केदारनाथ जी देखे होंगे, आज जाएँगे तो धरती आसमान का फर्क हो गया, किस तरह से आज विकसित हो गए। और वहाँ जो वृद्धजन नहीं जा सक रहे थे, कई लोग चढ़ नहीं सकते चढ़ाई, जिनको परेशानी होती, हेलीकॉप्टर जिनको उपलब्ध नहीं होते, आज वो एक घंटे के अंदर दर्शन करके वापस लौटेंगे, जिस दिन से रोपवे प्रारंभ हो जाएगी। उसकी शुरुआत शिलान्यास करके मोदी जी ने कर दी है। ये एक ऐतिहासिक कदम है। साथ साथ हमारे हेमकुंड साहिब में कई लोग नीचे से ही घाघरिया से लौट जाते थे, ऊपर नहीं चढ़ सकते थे, श्रद्धा से गुरुद्वारे में प्रणाम कर लेते थे। कई लोग डोलियों में जाते थे। लंबे समय से मांग थी कि हेमकुंड साहिब के लिए भी हमारे यहाँ से रोपवे बननी चाहिए और आज वो मांग भी पूरी हो गई है।